खन से दूध बहाने लग गई या यमुना नती तो लागे दूध देशी गोवन्स की खूबसूरती के जरूर से पैमाने होने चाहिए और जब पैमाने निश्चित होंगे उस समय राठी नसल की गदरी गायों को जरूर से उनमें सामिल किया जाना चाहिए क्योंकि देशी गोवन्स के अंदर खूबसूरती सर्वादिक जिन नसलों में पाई आती है वह राठी नसल है और राठी नसल में ऐसी गदरी यानि की जो दो कलर के कॉम्बिनेशन है उनसे बनता है इस गाय की अडर क्वालिटी भी बेहतरीन है शो क्वालिटी की अडर क्वालिटी है साथी गाय के अंदर ब्रीड के क्रेक्टर्स भी कफी शांदार शोकेस हो रहे है इस गाय के बारे में आपको इसी वीडियो में कंपलीट डिटेल दूँगा आप अंत तक वीडियो को दे राथी सबसे अधिक खूबजूरती इस गाय की अडर क्वालिटी में है गुलाबी आचल है लंबी नाभी तो ही साथी भारी जालर है गलकंबल काफी सुन्दर है एवरेज साइज का हम्प है राथी नसल की गायों में हम्प का साइज आपको जनरली बहत कम देखने को मिलेगा माथा वाइट कलर का है चोड़ा माथा है और चोड़े ही कान है मोटे नथुने है लंबी पूँच गुच्छेदार है जमीन को लगबग टच होते वे है इस गाय के बारे मैं आपके साथ पूर्ण जानकारी साजा कर रहा हूँ अगर आज आप इस चैनल पर नहीं है हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें नजदीक दिये गए बैल आइकन पर क्लिक कर ओल नोटिफिकेशन बैल दबाए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको रेगुलर और सबसे पहले मिले और आप इन वीडियो के म सब्सक्राइब तक की दूछ हमता की अपेक्षा इस गाये से चोहान डेरी फार्म के ओनर पाली चोहान जी कर रहे हैं जो इस गाये को सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं विलेज 16 जैड सोला जैड डिस्टिक सिरी गंगानगर राजस्तान के रहने वाले हैं इनके मेल नमबर पर संपरक करके आप इस गाये के बारे में पूरी जानकाई ले सकते हैं यहां विजिट करकर इसे अच्छी तरीके से देख परक कर खरीदें खुद विजिट करेंगे तो बेतर रहेगा क्योंकि इस गाये के अलावा भी जो देशी गोवन्स है राठी साहिवाल के डिमांड की गई है कीमत में बार्गेनिंग की जा सकती है ट्रांसपोर्ट फेसलिटी भी आपको यहां से वेलिबल होगी गाये दूसरे ब्यात में ग्याबिन है ब्याने में लगबग चार से पांस दिन ओर ड्यू है आशा करता हूं गाये आपको पसंद आई होगी दे तो लाइक शेर जरूर से करें धने बाद दोस्तों